दोस्तों, यदि आप अपनी एलआईसी पॉलिसी में नेच अपडेट करवाना चाहते हैं, यानी आप चाहते हैं कि जो आपकी एलआईसी पॉलिसी है उसकी जो प्रीमियम का आप भुगतान करते हैं वो आपके बैंक से कटने लग जाए, तो आप बहुत ही आसानी से इसका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आपको सीधे गूगल पर जाना है, वहाँ पर आपको एलआईसी टाइप करना है और जो सबसे पहले वेबसाइट आएगी life insurance corporation of India, आपको उस पर ओके कर देना है। और ओके करने के बाद आपको कुछ इस तरह की स्क्रीन दिखेगी। आपको नीचे आकर यहाँ पर लिखा हुआ है क्लिक टू प्रोसेड, आपको इस पर ओके करना है। जब आप इस पर ओके कर देंगे तो इसके बाद आपको कुछ इस तरह की स्क्रीन दिखेगी। तो यहाँ पर आपको पॉलिसी नंबर लिखना है, उसके बाद जो आपका प्रीमियम है वो भी विदाउट टैक्स वो आपको लिखना है, उसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ लिख देना है। और इसके बाद आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पर कैप्चर है, आपको वो भर देना है। उसके बाद वेरीफाई पे आपको ओके करना है। तो मैं ये जल्दी से भर देता हूँ, उसके बाद मैं वेरीफाई पे ओके करता हूँ। तो मैं अपना पॉलिसी नंबर और जो मेरी प्रीमियम है विदाउट टैक्स वो लिख चुका हूँ और डेट ऑफ बर्थ और कैप्चर भी लिख चुका हूँ। अब मैं वेरीफाई पे ओके कर देता हूँ। वेरीफाई पे ओके करने के बाद हमें कुछ इस तरह की स्क्रीन दिखेगी। तो यहाँ पर हमें बताया जा रहा है कि आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन अपनी नेट बैंकिंग और डेबिट कार्ड के ज़रिए बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो हमें कुछ नहीं करना है, नीचे जो चेक बॉक्स दिया है यहाँ पर टिक करना है और यहाँ पर चेक बॉक्स में टिक करने के बाद हमें ओके पर क्लिक कर देना है। तो जब हम ओके पर क्लिक कर देंगे तो हमें इस तरह की स्क्रीन दिखेगी। तो जैसा कि हमने पॉलिसी नंबर डाल दिया था तो ये हमारा जो पॉलिसी की जो डिटेल है ऑटोमेटिक ले चुका है। तो हमारा पॉलिसी नंबर और किस व्यक्ति के नाम से पॉलिसी है उसका नाम लिखा हुआ आ जाएगा, ब्रांच ऑफिस का नाम लिखा हुआ आ जाएगा, डिवीज़न ऑफिस का नाम लिखा हुआ आ जाएगा। इसके बाद नीचे हमें कुछ डिटेल डालना होगी। तो सबसे पहले तो हमें अपनी ईमेल आईडी लिखना है, तो हम अपनी ईमेल आईडी लिख देते हैं। इसके बाद हमें अपना मोबाइल नंबर लिखना होगा। इसके बाद जो हमारी बैंक है उसका आईएफएससी कोड लिखना होगा और इसके बाद हमें बताना होगा कि जो हमारा बैंक अकाउंट है वो सेविंग अकाउंट है या करंट अकाउंट है। इसके बाद जब हम नीचे आएंगे तो जो हमारा नाम है बैंक अकाउंट में जो हमारा नाम लिखा हुआ है वो हमें सेम की सेम यहाँ लिख देना है। इसके बाद जो हमारा बैंक अकाउंट नंबर है तो हमें अपना खाता संख्या यानी अकाउंट नंबर यहाँ पर लिख देना है। और नीचे हम आएंगे तो यहाँ पर हमें री एंटर अकाउंट नंबर लिखा हुआ दिख जाएगा, यानी जो हमने अपना अकाउंट नंबर डाला था वो हमें यहाँ पर वापस से डालना है ताकि कहीं कोई गलती हुई हो तो वो यहाँ चेक हो जाए। इसके बाद जब हम ये सब चीज़ें डाल देंगे तो हम एक बार वापस से चेक कर सकते हैं कि कहीं हमने कुछ गलती तो नहीं करी है। और जब हम देख लेंगे कि सारी चीज़ें हमारी सही से लिखी हुई है तो हम नीचे आएंगे तो यहाँ पर सेंड ओटीपी लिखा हुआ है और उसके नीचे बैक बटन का ऑप्शन दिया हुआ है। तो हमें जो सेंड ओटीपी लिखा है उस पर ओके करना है। और सेंड ओटीपी पर जब हम ओके करेंगे तो हमारा जो मोबाइल नंबर होगा उस पर एक ओटीपी जाएगी, तो वो ओटीपी हमें यहाँ पर टाइप करना होगी। तो जो भी हमारे मोबाइल नंबर पर ओटीपी आई है वो हम यहाँ पर लिख देते हैं। और ओटीपी लिखने के बाद यहाँ पर प्रोसेड लिखा हुआ है, हमें उस पर ओके करना है।
और प्रोसेड पर ओके करने के बाद हमें कुछ इस तरह की स्क्रीन दिखेगी। तो यहाँ पर जो हमारा पॉलिसी नंबर है वो लिखा हुआ है, हमारा नाम लिखा हुआ है, मोबाइल नंबर लिखा हुआ है, ईमेल आईडी लिखी हुई है, जो हमने बैंक अकाउंट नंबर जो ऐड करा है वो लिखा हुआ है। इसके अलावा हम नीचे आएंगे तो हमारा अकाउंट टाइप दिख जाएगा कि हमारा सेविंग अकाउंट है या करंट अकाउंट है। तो जो भी हमने डाला होगा उस पर टिक का निशान आ चुका होगा। और नीचे यहाँ पर लिखा होगा कि आपका बैंक अकाउंट नंबर और उसके बाद री एंटर बैंक अकाउंट नंबर। तो जैसा कि हमने पहले जो बैंक अकाउंट नंबर डाला था वो हमें यहाँ पर वापस से डाल देना है। तो बैंक अकाउंट नंबर में हम अपना अकाउंट नंबर डाल देते हैं और जो री एंटर बैंक अकाउंट नंबर है इसमें हम दोबारा से अपना बैंक अकाउंट नंबर डाल देते हैं। और नीचे आएंगे तो आईएफएससी कोड लिखा हुआ है जो हम पहले डाल चुके हैं, तो ये ऑटोमेटिक खुद ही ले लेता है। इसके बाद हमें नीचे एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है जो हमें ये बताता है कि जो आप ये रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं वो आप अपने नेट बैंकिंग के ज़रिए करेंगे या अपने डेबिट कार्ड के ज़रिए करेंगे। तो हम डेबिट कार्ड पर ओके कर देते हैं। उसके बाद हमें प्रोसेड पर ओके करना है। तो प्रोसेड पर ओके करने के बाद हमें कुछ इस तरह की स्क्रीन देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर हमें सबसे ऊपर तो हमारी रिक्वेस्ट आईडी दिख जाएगी। उसके बाद हमें अपना अकाउंट जो नाम लिखा हुआ है अकाउंट होल्डर यानी बैंक में, वो नाम देखने को मिल जाएगा, पॉलिसी नंबर देखने को मिल जाएगा, बैंक नंबर देखने को मिल जाएगा, आईएफएससी कोड जो होता है, इसके अलावा account type, bank account number, इसके अलावा जो मैक्सिमम अमाउंट है जो हमारी बैंक से कटेगा हमारी प्रीमियम के रूप में। तो नीचे एक चेक बॉक्स है, हमें यहाँ पर टिक का निशान कर देना है, ओके कर देना है। इसके बाद हम देखेंगे तो यस टू प्रोसेड लिखा हुआ है, हमें इस पर ओके करना है। और जब यस टू प्रोसेड पर हम ओके कर देते हैं तो इसके बाद हमें कुछ इस तरह की स्क्रीन देखने को मिलेगी। हमें फिर कंटिन्यू पर ओके करना है। इसके बाद हमें कुछ इस तरह की स्क्रीन देखने को मिल जाएगी। ये हमारा रजिस्ट्रेशन फॉर्म है। तो ये हमारा जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है ये पूरा कंप्लीट हो चुका है। इसमें सारी डिटेल हमारी लिखी हुई है कि हमारा नाम क्या है, मोबाइल नंबर क्या है, ईमेल आईडी क्या है, हमारी बैंक का नाम क्या है, आईएफएससी कोड क्या है, हमारे पॉलिसी नंबर। इसके बाद हमारे यहाँ पर हमें डेबिट कार्ड की थोड़ी इन्फॉर्मेशन डालना होगी। तो हमें अपना डेबिट कार्ड नंबर डालना है और डेबिट कार्ड की जो पिन होती है जी, यानी जो हमारी एटीएम पिन है वो हमें यहाँ डालना है। इसके बाद जो डेबिट कार्ड पर एक्सपायरी डेट लिखी होती है वो भी हमें यहाँ पर लिखना है। तो चलो मैं लिख देता हूँ जल्दी से। तो मैं अपना डेबिट कार्ड नंबर और जो मेरी एटीएम की पिन है वो और अपना एक्सपायरी जो डेट है एटीएम का वो यहाँ पर लिख चुका हूँ। इसके बाद जब हम नीचे देखेंगे तो यहाँ हमें एक चेक बॉक्स बना हुआ दिख जाएगा, तो हमें यहाँ पर ओके करना है, यहाँ हमें टिक का निशान लगा देना है। इसके बाद हम नीचे देखेंगे तो हमें सबमिट लिखा हुआ दिख जाएगा, तो हमें सबमिट पर ओके करना है। और जब हम सबमिट पर ओके कर देंगे तो हमें एक ओटीपी आएगी हमारे मोबाइल नंबर पर जो हमारे बैंक के साथ अटैच होगा। तो वो जो ओटीपी हमारे मोबाइल नंबर पर गई होगी वो हमें यहाँ पर डाल देना है। तो मेरे मोबाइल नंबर पर ओटीपी आ चुकी है, मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। और ओटीपी डालने के बाद यहाँ नीचे वेरीफाई लिखा हुआ है, तो हमें इस पर ओके कर देना है। तो वेरीफाई पर मैं ओके कर देता हूँ। तो वेरीफाई पर ओके करने के बाद थोड़ी देर प्रोसेसिंग होगा।
उसके बाद जो हमारा रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा, यानी जो भी हमारी डिटेल है वो सारी सबमिट हो जाएगी। ऐसे बहुत ही आसानी से आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं ताकि जो आपका प्रीमियम का पैसा है वो आपके बैंक से कटने लगे।